Hello friends, welcome back to my channel. मैं Sneha. आज देखिए मैं यहाँ पे सुंदर सा छोटा सा ट्रे गार्डन बना रही हूँ। तो मैंने यहाँ पे लिया हुआ है एक जेड प्लांट, जिसको मैंने यहाँ पे लगा दिया है। थोड़ा सा मुझे इसको और सही करना पड़ेगा। और एक बोनसाई के उसमें मैंने इसको मतलब लगाया हुआ था। तो देखिए इस तरह से हम इसको रख देंगे यहाँ पर। और उसके बाद मैं यहाँ पे लगाऊँगी कुछ succulent, जो कि अभी विंटर में हमारे गार्डन में बहुत अच्छे चलेंगे। और मेरे यहाँ इस समय माता जी की मतलब लक्ष्मी गणेश जी की मूर्तियाँ हैं ये, जो लास्ट ईयर के हैं। एक तो ये हैं और एक ये हैं। ये देखिए ये काफ़ी बिग साइज़ के हैं, तो ये तो रखूँगी तो ये पूरा कवर हो जाएगा, तो ये उतना ज़्यादा खूबसूरत नहीं लगेगा। इनको मैं किसी बड़े प्लांटर में रखूँगी, एक बड़े से ट्री जैसे प्लांट के नीचे मैं इनको रख दूँगी। तो ये वाले बहुत प्यारे से क्यूट से हैं। तो यहाँ पे देखिए इनको हम रखेंगे और यहाँ पे डेकोरेट करेंगे थोड़ा सा। तो मैं यहाँ पे कुछ चीज़ें लेकर के आई थी। देखिए कुछ succulent के प्लांट मैंने यहाँ पे लिए हुए हैं और विंटर में हमारे succulent बहुत अच्छे चलेंगे और हार्डी succulent हैं जो उन्हीं को मैंने लिए हैं। और छोटी सी हमने यहाँ पे ली है एक ये ग्रास की पीस, तो इसको यहाँ पे हम डेकोरेट करेंगे। और कुछ स्टोन वगैरह मैं अभी कलेक्ट नहीं किया है, मैंने कहीं पे रखा हुआ है, तो उनको मैं बाद में ले आऊँगी क्योंकि अभी थोड़ा सा अंधेरा है, सुबह के पाँच बजे हुए हैं और मैं ये काम करने वाली थी। यहाँ पे जो हमारा पॉटिंग मीडिया है ये देखिए इस तरह का ये वेलड्रेन है, राइस हस्क वगैरह इसमें सब मिक्स है। कंपोस्ट तो मैंने इसमें बहुत ख़ास ज़्यादा नहीं मिलाई है, तो इस तरह से ये हमारा मीडिया है। और इसके बाद हम इसको पूरा सतह को, <coughs> को देखते हैं, इस प्लांट को कितना कितना दूरी पे रखेंगे। तो देखिए एक प्लांट हमारा इतने में आ जाएगा और दूसरा प्लांट हमारा इतने में आ जाएगा, ऐसे आ जाएगा। ये देखिए इस साइड से हम इसको लगाते हैं ताकि यहाँ पे थोड़ा सा स्पेस भी रहे, बाहर की तरफ ये फैलेंगे थोड़ा सा। और तीन तीन चार चार ब्रांचेस हैं इन succulent में, तो बहुत ज़्यादा खूबसूरत लगेंगे। तो इनको हम लगा लेते हैं जल्दी से। और दो succulent मैं एचवेरिया के लेकर के आई। ये थोड़ा सा मतलब उतना हार्डी तो नहीं है, लेकिन अभी विंटर में बहुत अच्छे चलेंगे। बाद में हम देखेंगे कुछ प्लांट चेंज कर देंगे जो भी कभी ख़राब होंगे। बस ऐसे प्लांट ही एक साथ आप लगाएं जो मतलब कि थोड़े से हार्डी हों और एक जैसे हों, जैसे पानी जेड को भी कम चाहिए, succulent को भी कम चाहिए, तो इसलिए ये प्लांट मैंने सिलेक्ट किए हैं। तो चलिए मैं इनको फटाफट से पॉट से निकालते हैं पहले। तो ये देखिए मैंने दोनों succulent यहाँ पे लगा दिए हैं। आए बच्चा आ गया, अली अली कहाँ जा रहा है? तो ये देखिए ये दोनों succulent मैंने लगा दिया। इसको थोड़ा सा हाइट में ही रखना पड़ेगा क्योंकि ये थोड़ा सा जिसकी पॉटिंग मीडिया है ये थोड़ा सा ऊंचाई पर है। तो हम इसको थोड़ा सा लेवल में लाने के लिए यहाँ पर थोड़ा सा इसमें इस तरह से भर देंगे।
यहाँ पे, ताकि हम इसको कारपेट को रख करके और हमारा जो ये सतह है ये थोड़ा सा बराबर कर लेंगे। आप चाहे तो और भी कुछ प्लांट यहाँ पे लगा सकते हैं। देखिए एक लीफ टूट गई है, इसको हम हटा देते हैं यहाँ से, या तो आप इसी पे रख देंगे तो ये भी ग्रो हो जाएगा। और थोड़ा सा तिरछा लग रहा प्लांट हमारा अभी, तो चलिए यहाँ पे हम थोड़ा सा और डाल देते हैं। बाद में हम थोड़ा सा स्टोन नहीं मिलेगा तो मैं बजरी ही डाल दूँगी इसे, बजरी से कवर कर देंगे तो जो हमारे मिट्टी है इधर उधर फैलेगी नहीं, हमारा जो गार्डन है छोटा सा ये ख़राब नहीं होगा, मतलब गंदा नहीं होगा। तो आप साइड से चाहे तो एक दो स्नेक प्लांट भी यहाँ पे लगा सकते हैं, जैसे कि मेरे पास है कहीं पे मैंने ला के रखा हुआ है छोटे छोटे से, तो वो भी काफ़ी ज़्यादा ब्यूटीफाई करेगा आपके ट्रे गार्डन को। और अब हम यहाँ पे सतह में इसमें थोड़ा सा इस तरह से रख लेंगे, देखते हैं इसको कितना स्पेस की जगह मतलब लगेगी। तो ये देखिए ये यहाँ पर हमारे इस तरह से इसको थोड़ा सा हम बजरी से पहले कवर कर लेते हैं, उसके बाद हम इसमें कारपेट बिछाएंगे। तो ये देखिए इस तरह से मैंने तैयार किया। जो succulent था ना एचवेरिया, उसकी लीफ काफ़ी ज़्यादा गिर रही थी, तो मैंने उसको हटा करके और यहाँ पर मैंने ये वेरीगेटेड कलांचो लगा दिया है। इससे क्या होगा, मतलब ये हार्डी है हमारा प्लांट और काफ़ी ज़्यादा ब्यूटीफुल लगेगा। थोड़ा वेरिएशन भी है इसमें पत्तियों में, तो ये और ज़्यादा खूबसूरत लगेगा। इसलिए मैंने दो कटिंग यहाँ पे, मतलब कटिंग ग्रो हो चुकी थी मेरी काफ़ी अच्छे से, उनको मैंने यहाँ पे रिपोर्ट कर दिया है। अब ये देखिए यहाँ पे हमने एक ग्रास की कारपेट रख दी है और देखिए कितना ब्यूटीफुल सा लुक दिख रहा है, बिल्कुल ग्रीन ग्रीन। साइड में मैंने दो स्नेक प्लांट भी लगा दिए हैं जो काफ़ी ज़्यादा सुंदर लग रहे हैं। तो आप देख सकते हैं इसका लुक बहुत ही अच्छा आ रहा है। थोड़ा सा मैं ये जो कलरफुल स्टोन है इसको मैं साइड साइड से यहाँ पर ऐसे डेकोरेट कर दूँगी ताकि हमारा पॉट और ज़्यादा अच्छा दिखे। वैसे बहुत ज़्यादा दिख तो नहीं रहा है, लेकिन फिर भी थोड़ा मिट्टी को भी बाहर नहीं आने देगा इधर उधर से। और इस तरह से कलरफुल स्टोन को हम थोड़ा सा यहाँ पर डेकोरेट कर लेंगे। और उसके बाद हम रख देंगे यहाँ पर भगवान जी की ये ये देखिए ये कितना खूबसूरत लग रहा है। ये वैसे थोड़ा और नीचे में रखते तो मैं ज़्यादा सुंदर लगता मुझे लगता है। थोड़ा सा मुझे यहाँ से तो चलिए रख देते हैं। थोड़ा सा मुझे मिट्टी वहाँ पे ज़्यादा लग रही थी, ऊंचा ज़्यादा दिख रहा था। तो ये देखिए ये, और यहाँ पर हम थोड़ा सा इसे भी डेकोरेट कर देंगे यहाँ पे रख करके हमारे प्लांट के पास भी।
तो मेरे पास ज़्यादा कुछ है नहीं डेकोरेशन के लिए, फिर भी यहाँ पे देखिए थोड़ा सा अगर रख देंगे हम इनको इस तरह से तो ये देखने में काफ़ी अच्छा लगेंगे। तो इस तरह से आप भी बना सकते हैं। बहुत दिनों से मन था मेरा मतलब ये बनाने का, पर वही थोड़ा सा मेरे गार्डन में इतनी स्पेस नहीं है कि मैं अपने गार्डन में डेकोरेट करके रख सकूँ। आप यहाँ पे और भी मतलब छोटे छोटे मिनिएचर टॉयज रख सकते हैं जो कि और ज़्यादा ब्यूटीफुल बनाएँगे आपके छोटे से गार्डन को। तो ये देखिए यहाँ से हमने ये खाली थी स्पेस थोड़ी सी तो हमने यहाँ पे इसको डेकोरेट कर दिया है थोड़ा सा स्टोन से ही। और ये देखिए, ये हमारे भगवान जी को यहाँ पे बैठा देते हैं। ये बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत लग रहे हैं। देखिए कितने प्यारे दिख रहे हैं, कितना ब्यूटीफुल लुक दिख रहा है ना, एकदम सुंदर सा। और बहुत दिनों से इच्छा थी मतलब मैंने सोचा था इस बार की दिवाली में मैं जो निकलेंगे, भगवान जी की प्रतिमा निकलेगी बाहर निकालेंगे। आप भी पुराने जो मूर्तियाँ हैं, आप उनको फेंके नहीं मतलब ठंडा ना करें नदी में ले जा करके। आप उनको अपने गार्डन में इस तरह से रख सकते हैं और एक ब्यूटीफुल सा गार्डन बना सकते हैं, जो कि इतना ज़्यादा ब्यूटीफाई करेगा आपके गार्डन को कि देख करके मन खुश हो जाएगा। सुबह सुबह का टाइम है, अंधेरा है अभी भी थोड़ा सा, और मैं बस अपने गार्डन को थोड़ा सा क्लीन कर रही थी, थोड़ा मंदिर को भी मैंने पेंट किया, रेड कलर में मंगा नहीं पाई, मुझे काफ़ी लेट हो गया। तो मैंने देखिए उधर मंदिर को भी वाइट कलर कर दिया, जो <clears throat> वाइट में भी काफ़ी ज़्यादा खूबसूरत लग रहा है। और मैं थोड़ा सा प्लांट को अच्छे से अरेंज करके वहाँ पे इनको भी रख दूँगी, और ये बहुत ही ज़्यादा सुंदर लग रहे हैं, बहुत ब्यूटीफुल लग रहे हैं। तो आप लोग भी इस तरह से बना सकते हैं। मैं एक ट्रे में और बनाऊँगी तो उनमें मैं प्लांट लगाऊँगी। और ये वाली जो मूर्ति है ना मेरी, ये लास्ट ईयर की है, मतलब <laughs> इसको दो साल हो गए इनको, और ये पिछले साल के हैं। तो इस बार भी मैं छोटे से ही लेकर के आई, क्योंकि छोटे से और क्यूट लगते हैं और प्यारे लगते हैं। और जो ये जेट प्लांट है इसको मैं बोनसाई के शेप में करें तो इसकी मैं थोड़ी सी ट्रिमिंग भी कर दूंगी, तो ये और ज़्यादा मतलब एक गोल गोल शेप में बहुत ज़्यादा ब्यूटीफुल दिखेगा। तो आप कोई सा भी प्लांट लगाइए, कोई सा भी उसको थोड़ा सा ब्यूटीफाई करते हैं अगर, तो आपका गार्डन बहुत ही ब्यूटीफुल लगता है। देखिए मेरा गार्डन अभी सुबह सुबह का टाइम है, एकदम सुबह का टाइम है और कितना सुंदर दिख रहा है। तो इस तरह से, तो चलिए मैं इसको रख देती हूँ, कहाँ पे रखना है मुझे। तो ये देखिए इस तरह से हमने डेकोरेट किया और बहुत ही ब्यूटीफुल लग रहे हैं, बहुत प्यारे लग रहे हैं ये। और आप लोग भी इस तरह से मतलब अपने गार्डन को डेकोरेट कर सकते हैं। तो देखिए यहाँ पे मैंने adenium लगा दिए हैं इसके साइड साइड से, जिनमें सब में फ्लावरिंग हो रही है। और अभी ये हमारा जो सीड ग्रोन प्लांट है, इसमें देखिए कितनी ढेर सारी कलियाँ बनी हैं, तो काफ़ी टाइम तक खिलेगा। उधर भी देखिए मैंने सारे adenium लगा के रखे हुए हैं, जो सीड ग्रोन है काफ़ी सारे उसमें, जिनमें कि तीन दो में तो फ्लावरिंग हो रही है, बहुत सुंदर कलर आया है, मतलब डार्क कलर है, पिंक कलर में ट्रिपल लेयर का फूल है। और ये देखिए हमारा रेड वाला। तो इस तरह से मैंने इधर adenium सेट कर दिए हैं।
और यहाँ पर हमारे मिनिएचर छोटा सा गार्डन, जो कि बहुत ही खूबसूरत सा लुक दे रहा है गार्डन को। तो बस फ्रेंड्स, आज के लिए इतना ही। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए बाय।